कितना आसान है Manchurian gravy ke saath बनाना। मैं आज आपके लिए आसानी से बनने वाला Manchurian recipe लेकर आई हूँ। हेलो फ्रेंड्स, मैं Santosh, welcome to my YouTube channel delicious pakwaan. मैं आज घर पर Manchurian बनाने जा रही हूँ। मैंने सबसे पहले cabbage और Carrot ली है और दोनों को ग्रेट किया। आप चाहो तो इनको चॉप भी कर सकते हैं। ग्रेट किया और उनमें मैंने थोड़ा नमक डाल दिया, स्प्रिंकल किया ताकि नमक के साथ ही अपना पानी छोड़ देते हैं। ये सब्जियां वैसे भी पानी छोड़ती हैं। अब मैंने शिमला मिर्च और प्याज और बीन्स ये मैंने एक चॉपर में लिया है और मैं इसको चॉप करूँगी। आप चाहे तो कोई भी सब्जी इसके अलावा लेनी चाहते हो तो और ले सकते हैं और इनको इनमें से कोई स्किप करना चाहते हो तो स्किप भी कर सकते हैं। और मैंने ये चॉपर में सब्जियां चॉप होने के लिए डाल दी। ये आपकी चॉइस है कि आप सब्जियों को चॉप करना, ग्रेट करना। ये हमारे पास सब्जियां चॉप होकर तैयार हो चुकी। अब मैं एक बड़ा बोल लूँगी और सब्जियां निचोड़ के, जिनमें मैंने नमक डाल के रखा था वो भी अच्छे से निचोड़ लूँगी। उनका पानी अब निकल जाएगा निचोड़ने के बाद। और जैसे Carrot है, cabbage है, जो सब्जियां हमने चॉप की हैं तो पानी वो भी, उसमें भी पानी होता है, वो भी हम पानी अच्छे से निचोड़ लेंगे। इसका जो भी पानी है हम ये फेंकेंगे नहीं, क्योंकि ये हमारा पानी बाद में काम आ जाता है। सारी सब्जियों को अच्छे से निचोड़ के मैंने एक बाउल में मिक्स कर लेनी है और उसके बाद मसाले मिक्स करूँगी। मैंने हल्दी डाली सबसे पहले और फिर तीखी मिर्च, उसके बाद मैंने नमक। इसमें बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डालने पड़ते। तो इन सब्जियों को फिर मिक्स करने मैंने थोड़ी सी हरी मिर्च भी डाली है, जिसका मैंने पेस्ट बनाया हुआ है नमक के साथ। नमक हमने इस हिसाब से लेना क्योंकि हमने बार बार नमक यूज़ करना है। अब दो चम्मच मैदे के और मैं दो चम्मच ही कॉर्नफ्लोर के लूँगी। ये जो हमारा Maida है अब अच्छे से मैं इनको मिक्स करूँगी और अभी इसमें पानी नहीं मिक्स करना। जो ये जो Maida हमारे बाइंडिंग के काम आता है, जो हमारा मिक्सचर है, और जो कॉर्नफ्लोर है वो हमारे सारे मिक्सचर को उसी के साथ हमारे Manchurian है या कोई भी चीज़ है उसको क्रिस्प बनाते हैं। अब मैंने इसको हल्के हाथों से सारे को अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। अब एक मैं कढ़ाई लूँगी और उसमें तेल गर्म होने के लिए डाल दूँगी। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा, एक साइड मैं तेल रख दूँगी गर्म होने के लिए और दूसरी साइड मैं उसके बॉल्स बनाऊंगी Manchurian के लिए। Manchurian हमने जो भी बनाने वो हल्के हाथों से, बहुत उसको ज़्यादा जोर के प्रेस नहीं करना, हल्के हाथों से हमारे सॉफ्ट बनते हैं Manchurian. और जब हम ज़्यादा जोर के उसको प्रेस करके बनाते हैं तो वो हार्ड बन जाएंगे। ये देखो कितने अच्छे बनकर तैयार हो चुके हैं।
अब कढ़ाई में जो हमने तेल रखा हुआ है वो गर्म हो चुका है और इसमें हम Manchurian बॉल्स फ्राई होने के लिए डाल देंगे। हमने बड़े साइड से करके डालनी है ताकि इस चीज़ का भी ध्यान रखना कि तेल छलक ना जाए। बड़े धीरे धीरे से डालनी है साइड से करके। अब जितना तेल है हमारी उतनी Manchurian बॉल्स हमने फ्राई होने के लिए एक साथ डाल देनी है। और उसके बाद इसको हमने तेल इसके साइड पलटते हुए इसको बार बार साइड पलटनी है ताकि अच्छे से पक जाए दोनों तरफ से, अंदर से भी। हमने बहुत ज़्यादा पहले तेल अच्छी फ्लेम पे, हाई फ्लेम पे गर्म कर लेना और बाद में हमने इसको मीडियम पे कर लेना। हमने बहुत ज़्यादा फ्लेम नहीं करनी क्योंकि ज़्यादा हाई फ्लेम पे ये बाहर से जल जाएंगे, अंदर से पकेंगी नहीं। ऐसे मीडियम फ्लेम पे ये सब्जियां भी हमारी पककर तैयार हो जाएंगी और ये अच्छे से अंदर से भी पक जाएंगे। ये देखो हमारी Manchurian बॉल्स बनकर तैयार हो चुकी हैं। मैंने कुछ सब्जियां ग्रेट की थी और कुछ चॉप की थी, दोनों तरह तरह से मैंने Manchurian बॉल्स बनाई हैं। अब हम Manchurian की gravy तैयार करेंगे। उसके लिए मैं एक पैन लूँगी और उसमें तेल डालूँगी। तेल गर्म होने के बाद लहसुन और अदरक का उसमें पेस्ट डालूँगी। हमने ये पेस्ट भूनना नहीं है, बहुत ज़्यादा जलाना नहीं है, उसको स्लोली हमने सौटे करना है ताकि वो अच्छे कलर उसका थोड़ा ब्राउन हो जाए, लेकिन वो जले ना, इस चीज़ का हमने ध्यान रखना। फिर मैंने कुछ सब्जियां चॉप की हैं जिसमें Green chilli है, शिमला मिर्च है, प्याज है और गाजर है, Carrot. आप जो भी सब्जी चाहते हो कि स्किप करना है तो वो स्किप भी कर सकते हो, ये ऑप्शनल है। फिर हम इसको जब तक इसका मॉइस्चर ख़त्म नहीं होता तब तक हम इसको सौटे करते रहेंगे। इसको हमने बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, जलाना नहीं है, इसलिए हमने इसको सेम लो फ्लेम पे ही इसको हमने सौटे करते रहना है। उसके बाद जब ये कलर इसका चेंज होने लगे और ये हमें पता चल जाता है कि हमारा अब सब्जियों का मॉइस्चर ख़त्म हो गया है, उसके बाद मैं इसमें हल्दी मिक्स करूँगी और उसमें फिर रेड मिर्च, Red chilli और नमक। नमक हमने इस ध्यान से लेना है कि हमने बार-बार नमक यूज़ किया है, बहुत ज़्यादा ना हो जाए। अब मैं इसमें Tomato, मैंने इसमें पूरी बनाई है, उस वो डाली है। आप चाहे तो केचप भी डाल सकते हैं, अगर टमाटर अवेलेबल नहीं है तो इसकी जगह केचप भी ले सकते हैं। और उसके बाद मैंने इसको थोड़ा गर्म होने के लिए रख दिया ताकि थोड़ा पक जाए टमाटर। उसके बाद जब टमाटर पक जाएगा तो मैंने Soya sauce लिया, मैंने डार्क Soya sauce लिया, आप चाहे लाइट भी ले सकते हैं। तो उसके बाद मैंने ये स्लरी बना के रखी है, इसका घोल जिसमें मैंने corn flour और पानी के मिक्सचर से ये हमारे Manchurian gravy को थिक बनाता है।
ये हमारी gravy बनकर तैयार हो चुकी है। ये देखो कितनी अच्छी लग रही है। अगर आपने ड्राई रखनी है तो पानी कम डालना। अब मैंने Manchurian बॉल्स इसमें मिक्स कर देनी है और ये हमारा Manchurian लगभग बन के तैयार हो चुका। आप ये रेसिपी ट्राई ज़रूर करना। ये बहुत ही घर की प्योरली हाइजेनिक Manchurian तैयार है। अब आप इसको चाहे फ्राइड राइस के साथ या नूडल्स के साथ ट्राई कर सकते हैं।